नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे 15 अक्टूबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, अश्विन महीने के शुक्ल पक्ष की तेरहवीं तिथि है, नक्षत्र पूर्व भाद्रपदा है, योग वृद्धि है। दिन का जो कर्ण है वो कौलव है और जो रात का कर्ण है वह तैतिल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से लेकर एक बजकर उनतालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर छह मिनट से लेकर चार बजकर तैंतीस मिनट तक और यमगंड काल सुबह नौ बजकर अठारह मिनट से लेकर दस बजकर पैंतालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा कुंभ राशि में भ्रमण करेगा। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा मीन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा मंगल के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, गुरु के साथ केंद्र योग करने जा रहा है, उसी प्रकार नेपच्यून के साथ युति योग करने जा रहा है और शुक्र के साथ त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। जो भी आपके महत्वपूर्ण काम है दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं, कुछ अच्छे नए, नए आइडियाज़ भी मिल सकते हैं। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा आप आराम करना पसंद करोगे। दोपहर के बाद का समय उसमें घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, कुछ अनपेक्षित लाभ आपको मिल सकते हैं। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन जो भी आप काम करोगे उसमें सफलता मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड कुछ अच्छे लाभ आज आपको मिल सकते हैं, कुछ नई आइडियाज भी आपको मिल सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाए कि उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। संपूर्ण दिवस जो है वह आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा युति योग कर, त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफी अच्छा, महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। आज के दिन आप बहुत ज्यादा एक्टिव रहोगे। जो काम आप हाथ में लोगे पूरे होते हुए नजर आएंगे। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं, अनपेक्षित लाभ वगैरह मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन आप ले सकते हो। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है उसमें कार्य क्षेत्र से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बातें, कुछ अच्छे इंट्यूशंस आपको मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। कुछ अच्छी बातें, महत्वपूर्ण जो बातें हैं वो आपके लिए हो सकती है। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि का अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय, आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन कुछ अनपेक्षित लाभ आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार कुछ अच्छे इंट्यूशंस भी आपको आ सकते हैं। दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है या फिर नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो, काफी अच्छा, महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, कुछ अच्छी आपको अपॉर्चुनिटी वगैरह भी मिल सकती है। ऐसे कोई इंट्यूशन आ सकते हैं जो कि भविष्य के लिए आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। उस प्रकार अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो कुछ अच्छे आध्यात्मिक अनुभव भी मिल सकते हैं। दिन आपके लिए दोपहर के बाद का जो समय है भाग्यशाली साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हार्मोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड किसी भी प्रकार के लक्षण अगर आपको दिखाई देते हैं तो तुरंत काम करना होगा। उसी प्रकार कुछ अनपेक्षित अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम नहीं करना, लेकिन कार्य क्षेत्र से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम हो सकते हैं। उसी प्रकार दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन दोपहर तक का जो समय है उसमें कार्य क्षेत्र से रिलेटेड कुछ अच्छे काम या फिर कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है, जरूर उस पर काम कीजिए। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपकी हार्मोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। सिर्फ उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। कुछ अच्छे इंट्यूशंस भी आ सकते हैं। तो दिन आपके लिए दोपहर के बाद का समय है शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है।
जो भी महत्वपूर्ण काम है दोपहर तक, दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो वो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। आपका जो मूड, कॉन्फिडेंस, एनर्जी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। आपका जो मूड है वो थोड़ा सा नेगेटिव होने की संभावना ज़्यादा बन रही है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, लेकिन दोपहर तक का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्र, आप ही के सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे। दोपहर तक का जो समय है उसमें घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घर से रिलेटेड कोई महत्वपूर्ण काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हो। वास्तु से रिलेटेड कोई भी काम आज के दिन आपके पूरे होने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। हालांकि दोपहर के बाद का समय वो काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आपका जो मूड है, कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो उससे रिलेटेड कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आपको मिल सकते हैं जो कि भविष्य में जाके आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होंगे। उसी प्रकार कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और आपके व्यय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। जो भी महत्वपूर्ण काम जो कि रुके हुए हैं, पूरे नहीं हो रहे हैं, आज के दिन जरूर हाथ में लीजिए। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ भी आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें कुछ महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आपकी हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। आप बहुत ज्यादा बहुत ही ज्यादा एक्टिव नजर आओगे। जो काम आपके नहीं हो रहे हैं उससे रिलेटेड कुछ अच्छे आइडियाज आपके मन में आ सकते हैं जो कि भविष्य में जाके आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होंगे। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। जो कि रुके हुए काम है, रुके हुए रुके हुए जो आपके लाभ है वो आज के दिन आपको मिल सकते हैं। कुछ अच्छे इंट्यूशंस भी आ सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आपकी इंटरेक्शन काफी अच्छी देखी जाएगी, उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपको कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल जबरदस्त देखी जाएगी। उसी प्रकार आज के दिन आप बहुत ज्यादा एक्टिव रहोगे। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो शॉर्ट टर्म में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना आज के दिन बहुत ही अच्छी बन रही है। दोपहर के बाद के समय है उसमें आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, लेकिन कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट हो सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण लाभ आपको मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड महत्वपूर्ण काम या फिर लाभ मिलने की संभावना बहुत ही अच्छे बन रहे हैं। उससे रिलेटेड कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी वगैरह भी आपको मिल सकती है। दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके दोपहर तक का जो समय है उसमें आपका घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आपके हो सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी इंटरेक्शन काफी अच्छी देखी जाएगी। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपका जो मूड है वो काफी सकारात्मक रूप में देखा जाएगा। जो काम आप अपने लोग के पूरे होते हुए नजर आएंगे। आप में कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं जो कि भविष्य में जाके आपके लिए फायदेमंद भी साबित होंगे, आपके लिए सही भी साबित होंगे। थोड़ा घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन काम आपके बनते हुए नजर आएंगे। अनपेक्षित लाभ मिलने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। दिन आपके लिए दोपहर के बाद का समय खास करके शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 15 अक्टूबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।